सो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? हाँ जी मित्रों, क्या हाल चाल है आप सबके? सो, मैं लेके आ गया हूं आपके साथ CA Inter Audit का 1.5 days planner. Yes you heard it right. So कैसे अपने पूरे इंटर ऑडिट के कोर्स को 1.5 डेज में आपने प्लान आउट करके चलना है, किस तरह से किस चीज पे कितना फोकस करके चलना है, सारी की सारी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है सर, क्या वीडियो को लाइक जरूर कर दें ताकि ये बाकी इंटर स्टार्स तक भी पहुंच जाए, उन तक भी ये प्यारी प्यारी पॉजिटिविटी पहुंचे। और कहा गया है कर भला तो हो भला, तो सर हमको तो चाहिए बहुत सारे बहुत सारी दुआएं एकदम बढ़िया नंबर लाने के लिए। सो रेडी हो जाइए सारे बच्चे। हाँ जी मित्रों, let's get in the feel of standards on auditing management और टीसीडब्ल्यूजी की अब चटपटी चटपटी बातें अब हम करेंगे। और हाँ, रोमा की सास को कैसे भूल सकते हैं, बस्सी से भी तो मिलना है कारो 2020 में। तो कुछ नहीं करना, एकदम प्रेम पूर्वक तरीके से रिवाइज करते हुए चलना है कॉन्सेप्ट्स को। कुछ बातें आपको याद आएंगी, कुछ नहीं आएंगी, ज्यादा घबराना नहीं है। बस आपने देखना है कि हाँ ये टॉपिक है, ये बातें, उनको एक बार फटाफट देखा, गो थ्रू किया, समझा, जो टेक्निक शुभम सर ने क्लास में बताई उसको एक बार रिकॉल किया, आगे बढ़ गए। ठीक है, ज्यादा टाइम नहीं लगाना एक चीज। ठीक है सर। उसके बाद रही बात क्वेश्चंस प्रैक्टिस की। अब सर क्वेश्चंस प्रैक्टिस में मोस्टली क्वेश्चंस तो आपके छटनी हो आके खत्म हो जाने चाहिए थे अब तक, ठीक है, सिर्फ नोट्स काफी होने चाहिए थे। बट अब अगर आपको लगता है कि नहीं सर हमको क्वेश्चन प्रैक्टिस भी साथ साथ करनी है, तो जो आपके खुद के मार्क्ड क्वेश्चंस हैं उन पे फोकस करके चलो। या फिर अगर आपको चाहिए सर आप ही मार्क करा दो आपके क्वेश्चन बैंक के हिसाब से कौन कौन से प्रायोरिटी क्वेश्चंस हैं, वो लिस्ट भी मैंने आपके लिए रेडी कर ली है। कैसे आप उस लिस्ट को एक्सेस कर सकते हो मैं धीरे धीरे इस वीडियो में बताऊंगा। ठीक है सर। आज यानी नाइनटीन्थ ऑफ सितंबर को आपको क्या कवर करना है, sir chapter one along with your SA 210, SA 220, SQC 1, इन तीन टॉपिक्स को अगर हम एडअप कर ले तो 15 टू 20 मार्क्स की वेटेज रखते हैं आपके एग्जाम में और मजा आ जाएगा। ठीक है सर। रात को आप सात घंटे की नींद लेंगे बढ़िया वाली, और कल की शुरुआत होगी गुड मॉर्निंग वाली। चैप्टर नंबर टू हमारा favourite chapter audit planning. So planning strategy और प्रोग्राम के साथ आप शुरू करोगे। डेढ़ घंटा मुझे लगता है मोर देन इनफ मैंने आपको टाइम दिया है। अगर आपकी किसी चैप्टर में बहुत अच्छी पकड़ है तो हो सकता है आप एक घंटे में भी निपटाते जाओ, बट मैंने ये माना कि ठीक है ऑन एन एवरेज 1.5 आवर्स लग सकते हैं। प्लस ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हल्के में मत लेना, कम से कम 10 से 15 नंबर का इसमें वेटेज रख के चलता है। ठीक है sir. Same goes with audit documentation, इसका भी चार से पांच नंबर का क्वेश्चन आ सकता है। तो इन दोनों चीजों को आप सात से नौ के टाइम पीरियड में शुभ मुहूर्त में अच्छे से कंप्लीट करोगे। Then sir you can have your breakfast और नहाना धोना जो भी है, इसके लिए मैंने आपको अगेन एक घंटा दे दिया है। इस एक घंटे के ब्रेक के बाद you will be again back with energy, और जब वो एनर्जी के साथ आओगे तो सबसे पहले आप ये रिपोर्टिंग वाले स्टैंडर्ड्स कंप्लीट करोगे। बहुत आसान है, बहुत ही क्यूट क्यूट से स्टैंडर्ड्स होते हैं, फटाफट निपटते जाते हैं। तो 700 की सीरीज 299, 600, इसके लिए भी मैंने आपको दो घंटे दिए हैं जहां पे आप चीजों को एकदम बढ़िया तरीके से कवर करके चल सकते हो। उसके बाद 12:30 टू 2 लगभग आप मान लो 1.5 आवर्स का टाइम है। 15 से 20 मिनट में ऐसे 320 हो जाएगा। 40-45 मिनट्स में आपका ऐसे 530 निपट जाना चाहिए एंड 450 करने में भी 15 से 20 मिनट लगने चाहिए। तो अब अगर आप इन तीन लिमिट्स को एडअप कर लो तो लगभग डेढ़ घंटे में आपका पूरा का पूरा <clears throat> ये सेट कंप्लीट हो जाना चाहिए। कहीं पे भी अगर पाँच दस मिनट ऊपर नीचे लग रहे हैं कोई बात नहीं है, लगा सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं है। देन सर आपके पास लंच ब्रेक आ जाएगा दो से ढाई बजे का, आधा घंटे का मैंने आपको वापस ब्रेक दे दिया। सी मैंने ब्रेक्स की कोई कमी नहीं रखी, जहां जहां पे भी आपके टॉपिक्स अच्छे से कंप्लीट होते जा रहे हैं वहां वहां आपको आधा आधा घंटा एक एक घंटे का बढ़िया ब्रेक मिला है, ठीक है सर। फिर उसके बाद लंच ब्रेक के बाद आप थोड़े से टायर्ड हो गए तो एकदम खट्टा मीठा प्यारा प्यारा टॉपिक आपके लिए रखा है कारो ट्वेंटी ट्वेंटी। मजा आता है सर। बारह बजे कौन आएगी? निधि आती है सर। तो मैंने कहा कारो ट्वेंटी ट्वेंटी और कंपनी ऑडिट, ग्यारह मुल्कों की पुलिस डॉन को पकड़ने की कोशिश कर रही है, ये वाला टॉपिक के लिए भी मैंने आपको एक घंटा दे दिया है। सर आपने कारो ट्वेंटी ट्वेंटी के लिए इतना टाइम क्यों दिया? ताकि मैं चाहता हूं आप चीजों को थोड़ा डेप्थ में डिटेल में रिवाइज करके चले। अगर आईसीएआई कोई अंदर का पॉइंट वगैरह पूछ ले कारो ट्वेंटी ट्वेंटी से तो you should be able to deal with it in the MCQs और इन द डिस्क्रिप्टिव पार्ट। तो प्लीज इस चीज को अच्छे से करके चलना। कंपनी ऑडिट में वही दो तीन सेक्शन है, उसके अलावा कुछ आपको खास कवर करके चलना नहीं। One forty three one, one forty three three. Then sir इसके बाद 45 minutes I have given you for risk assessment and internal control वाला जो पार्ट है हमारे नोट्स में, इसमें भी मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी जो भी क्वेश्चंस आपके क्वेश्चन बैंक वाले होते हैं ना उन पे आप फोकस करके चलना, उन टॉपिक्स को अच्छे से कवर करके चलना। Same goes with audit procedure 415 to 445 notes आप अच्छे से कवर करोगे। अगेन फोकस एरिया क्या रहेगा, जिन चीजों पे आईसीएआई ने क्वेश्चंस पूछ रखे हैं, ठीक है sir. Then again half an hour I am given you for automated environment. Again यहाँ पे भी फोकस आपका क्वेश्चन बैंक वाले एरियाज पे रहेगा, जिन जिन एरियाज में क्वेश्चंस पूछ रखे हैं उन पे फोकस करना, बाकी चीजों को अच्छे से कवर करते चलना from the notes. Then sir 5:15 to 7 PM around मैं दो घंटे देना चाहता था बट थोड़ा टाइम कम बच रहा था, तो फिर भी आपको अराउंड टू आवर्स मिले हैं सर। किसके लिए? बैंक ऑडिट के लिए। बैंक ऑडिट को इतना अच्छे से करना जरूरी क्यों है? क्योंकि अगर आप एमटीपी देखो तो एमटीपी में दस नंबर की आईसीएआई ने केस स्टडी पूछी, चार से पांच नंबर का डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन पूछा, तो कहीं ना कहीं bank audit is also very important. अब सर इस पूरे चैप्टर में ज्यादा घूम मत जाना, एक एरिया है एडवांसेस, इस पे आपने एकदम बढ़िया वाला फोकस बना के चलना है, ठीक है। तो मैंने ये नहीं कहा कि सिर्फ बैंक ऑडिट में एडवांसेस करके जाना है, ना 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 ना, बैंक ऑडिट करना तो पूरा है, बट एक अगर मैं बोलूं फोकस एरिया जो रहेगा वो सर एडवांसेस वाला है, जो आईसीएआई को बहुत ज्यादा पसंद आता है। देन सर इवनिंग वाला ब्रेक लेंगे आप सात से सवा सात वाला, ठीक है सर। उसके बाद क्या करेंगे, ये प्यारे प्यारे Q two Q two standards, तो सात से लेके साढ़े आठ आप एस ए फाइव हंड्रेड के जो इनिशियल वाले स्टैंडर्ड्स है वो कवर करोगे along with the audit trail. उसके बाद आप जाओगे अपना डिनर करने eight thirty to nine. Then sir इसके बाद क्या करेंगे, नौ से बारह में आपने ये सारे के सारे टॉपिक्स अच्छे से कंप्लीट करके चलने। Then you can take your sleep eleven thirty to six thirty. उसके बाद आ जाएगा आपका बढ़िया वाला एग्जाम डे। अब सर कई सारे बच्चे पूछ रहे हैं sir audit of different types of entities का क्या करें, audit of items of FS का क्या करें। तो सबसे पहले तो भाई साहब good morning ji, it is the exam day now, just have faith on your efforts. जो भी आपने मेहनत करी है ना, वो क्लास में इतने ज्यादा समय बिताया, क्लास के साथ क्वेश्चन ऑफ द डे की प्रैक्टिस करी, कुछ ने करी कुछ ने नहीं करी, ज्यादा नहीं सोच रहा हूं उस बारे में, सबको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, ठीक है सर।
उसके बाद आपने कई सारी रिविजन्स करी and that at the end of the day you are here. So जो भी आपने अब तक एफर्ट्स डाले उन पे आपने भरोसा करना है। You get the point और नॉट? Yes sir. उसके बाद तीन घंटे सर मैंने दिए एक चैप्टर के लिए जिसका नाम है audit of items of FS. अब इसमें भी कई बच्चे सोचेंगे सर हमको फोकस एरिया बता दो, तो आपका फोकस एरिया होना चाहिए एक तो डिस्क्लोजर प्लस जो भी आईसीएआई ने रिसेंट एमटीपी आरटीपी के क्वेश्चंस पूछे हैं और असर्शंस। अब आपके पास इसमें मैं दो चॉइस दे रहा हूं, आपकी मर्जी है कैसे करना है। मैंने आपके यूट्यूब पे दो प्लेलिस्ट बना रखी है सर। क्या एक बार अगर आप यूट्यूब चैनल पे आओगे तो आपको यहाँ पे दिखेगी audit of items of FS की मस्ट डू सेशन। जैसे ही मैं मस्ट डू सेशन पे क्लिक करता हूँ यहाँ पे मेरे पास तीन वीडियो आ जाती है। सेशन वन जिसमें मैंने डिस्क्लोजर की बात कर रखी है, सेशन टू जिसमें मैंने आईसीएआई के स्टडी मटेरियल के क्वेश्चंस करा रखे हैं, एंड सेशन नंबर जो अगला सेशन है सेशन नंबर टू उसमें मैंने आरटीपी और एमटीपी जो आपके सितंबर और मई 24 वाले क्वेश्चन है वो सब करा रखे हैं। तो अगर आपको स्पेसिफिकली ये सब चीजें कवर करनी है तो यहां से आप कवर कर सकते हो। दूसरा आपके पास सर ऑप्शन क्या है? सर दूसरा आपके पास ऑप्शन है आप पूरी की पूरी जो रिवीजन है of audit of items of FS ये आप रेफर करके चल सकते हो। तो जब आप जाओगे प्लेलिस्ट में CA inter audit सितंबर 24 रिविजन्स, इस प्लेलिस्ट में अगर आप एंड में आओगे, एंड में आपको just before the RTP MTP sessions, इसके पहले ये वाले आपको सेशन मिल जाएगा येलो कलर में, audit of items of FS की रिवीजन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। अब सर इस रिवीजन की खासियत क्या है मैं आपको बता देता हूँ। लगभग टू आवर्स फोर्टी एट मिनट्स में, लगभग टू आवर्स फोर्टी एट मिनट्स में हमने पूरा का पूरा chapter of audit of items of FS cover कर रखा है। साथ ही साथ मैंने यहाँ पे भी सारे डिस्क्लोजर्स कवर कर रखे हैं। यहाँ पे ये भी बताया कि कौन सी चीजें जो रिसेंट आरटीपीज एमटीपीज में आई हैं। तो अगर आप चाहो, क्योंकि मैंने आपको थ्री आवर्स दिए हैं for covering audit of items of FS, तो आप इस रिवीजन के साथ साथ ही पूरा audit of items of FS cover करके चल सकते हो। अब ये audit of items of FS के नोट्स वगैरह कहाँ मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, पूरा मैं गाइड करके चलता हूँ, डोंट वरी अबाउट इट, ठीक है सर। तो ये आप अगर तीन घंटे डिवोट कर देते हो तो audit of items of FS में आपके एकदम बढ़िया वाले नंबर आ जाएंगे। अगेन मैं बताया तो फोकस एरिया क्या है, जो भी डिस्क्लोजर्स वाले क्वेश्चन है और जो recent MTP RTP, recent MTP RTP मतलब आरटीपी एमटीपी मई 24 और सितंबर 24 प्लस जो असर्शंस वाला टॉपिक हम चैप्टर 20 में कवर करके चलते हैं। Then you will take your breakfast, और ब्रेकफास्ट के बाद ये जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ एंटिटीज है इसको कवर करके चल सकते हो। सर इसका इक्का दुक्का क्वेश्चंस कई बार आ जाता है। अब इसमें भी प्रायोरिटी पे क्या फोकस करना है, पहले होटल फर्म कर लेना इजी इजी, फिर उसके बाद cooperative society, then trust and society, फिर हॉस्पिटल, फिर एजुकेशन, सिनेमा, क्लब, और उसके बाद अगर टाइम बचे तो बाकी अब अदर्स अदर्स कर सकते हो। अदर्स में क्या आ जाएगा, गवर्नमेंट ऑडिट वगैरह आ जाएगा। अब गवर्नमेंट ऑडिट है चैप्टर इतना बड़ा, बट सर मान लो चलो उसका एक क्वेश्चन आ भी गया, बट इतना बड़ा चैप्टर फिर उसको वापस कवर करो, रिवाइज करो, it takes a lot of time. तो तभी मैंने आपको बोला पहले इन चीजों को कवर करना, उसके बाद जो टाइम बचे उसमें आप बाकी अदर टॉपिक्स को कवर कर सकते हो। मेक श्योर जो भी आप हेडिंग कर रहे हो उसके सिर्फ पांच से छह पॉइंट कवर करके चल रहे हो, because question four to five marks का ही आएगा। And that's enough, my friend. Just remember, to pass, you just need 40s or 50s. And with that comfort, just give your best and God will take care of the rest. Sir, एक बात बताओ, हमें सारे रिसोर्सेज कहाँ मिलेंगे? तो मैं आपको एक बढ़िया वाला गूगल ड्राइव का लिंक दूंगा, ठीक है सर।
उस गूगल ड्राइव के लिंक में ऑडिट ऑफ आइटम्स ऑफ एफएस के नोट्स मिल जाएंगे, 40 पेजेस के एकदम शॉर्ट क्रिस्प नोट्स हैं जिसमें पूरा आईसीएआई स्टडी मटेरियल कवर्ड है। प्लस मैंने हाईलाइट कर रखा है कौन सी कौन सी चीजें आरटीपी एमटीपी में आई है, तो उन पर आप बढ़िया वाला फोकस कर पाओगे, डिस्क्लोजर्स आप इजीली कवर कर सकते हो। उसके अलावा जो मैंने आपको क्वेश्चंस कवर करने को कहे हैं, उस क्वेश्चंस में जो प्रायोरिटी लिस्ट है, एक बार मैं प्रायोरिटी लिस्ट ओपन करके दिखाता हूं, just give me a second, I think ये ओपन हो जाएगी। यस सर, हो गई। इसमें भी मैं बताता हूं इसके साथ आपने कैसे डील करके चलना है। देखो जी, या तो जो क्वेश्चंस आपने मार्क कर रखे हैं उस पर फोकस करो, अगर मार्क नहीं कर रखे तो ये वाले क्वेश्चंस मैंने आपको चैप्टर वाइज दे रखे हैं, इनको आपने अच्छे से कवर करके चलना है। प्लस जो आपके आरटीपी एमटीपी मई 24 के क्वेश्चंस हैं उसकी आपके पास कंपाइलेशन नहीं होगी, तो क्वेश्चन बैंक अडेंडम आपकी ना क्वेश्चन बैंक के पीछे चिपका हुआ है, आपके क्वेश्चन बैंक के जस्ट पीछे चिपका हुआ है, उस क्वेश्चन बैंक अडेंडम को आप साथ साथ कवर करके चलेंगे। अब कई बच्चों के पास पुराना अगर एडिशन है तो क्वेश्चन बैंक अडेंडम का पीडीएफ भी मैंने गूगल ड्राइव के लिंक में दे दिया है। अलॉन्ग विद दिस आपने आरटीपी एमटीपी सितंबर 24 के क्वेश्चंस कवर करने हैं। अब पूछोगे सर वो कहां पे हैं, अब आप बोलोगे सर वो कहां पे हैं, तो वो भी वो भी मैंने इस गूगल ड्राइव के लिंक में दे दिए हैं। तो जो आरटीपी एमटीपी जो आरटीपी एमटीपी मई 24 है उसकी कंपाइलेशन यहाँ है, और जो आरटीपी एमटीपी सितंबर 24 है उसकी कंपाइलेशन भी मैंने आपको यहाँ पे दे दी है। सो मित्रों करना क्या है, 100 बात की एक बात, चैप्टर उठाना है, चैप्टर को फटाफट नोट से रिवाइज करना है, प्लस जो भी मार्क्ड क्वेश्चन है उसको करते हुए चलना। मार्क्ड क्वेश्चन नहीं है तो आप इस क्वेश्चन बैंक की जो मैंने लिस्ट दी है इसको रेफर करते हुए चल सकते हो, और जो भी करो बस उसको अच्छे से कवर करते हुए चलना। You got the point और नॉट? Yes sir. ज्यादा सोचना नहीं है, ज्यादा टेंशन नहीं लेनी, जस्ट एकदम फ्लो में आगे बढ़ते जाना है। अगेन आप मेरे से पूछोगे सर प्रायोरिटी किसको देनी है, नोट्स या क्वेश्चन बैंक को? सबसे पहली प्रायोरिटी आप नोट्स को ही दोगे, सबसे पहली प्रायोरिटी आप नोट्स को ही दोगे, बिकॉज अगर आईसीएआई ने नया क्वेश्चन बनाया तो वो कहां से आएगा, नोट्स से आएगा। अगर आईसीएआई ने नए क्वेश्चन एमसीक्यू से पूछे तो कहां से पूछेगी, नोट्स से पूछेगी। तो पहली प्रायोरिटी नोट्स को देनी है, जो भी आपके पास टाइम फ्रेम है। फिर अगर टाइम बचता है तो फिर आप उस हिसाब से क्वेश्चंस वगैरह करके चल सकते हो। You got the point और नॉट? Yes sir. सो एकदम जी जान लगाएंगे, एकदम अपना बेस्ट देंगे, कोई भी कोई भी कोई भी चीज ऐसी नहीं छोड़ेंगे जहां हमको लगे यार काश मैं ये भी कर लेता, काश मैं ये भी कर लेता। तो कोई भी आप अपना एफर्ट कम नहीं छोड़ोगे, हमने अपना बेस्ट देना है, because when you give your best God take care takes care of the rest. That's all I can say. ठीक है, so just you have these 1.5 days, एकदम जी जान लगा दो, just give your best and trust me मजा आ जाएगा, ट्रस्ट मी मजा आ जाएगा। मेक श्योर आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में एक कमिटमेंट जरूर कर ले, मेरे लिए नहीं किसी और के लिए नहीं, अपने लिए कि sir I will give my best and score 60 plus, कम से कम 60 प्लस इन सीए इंटर ऑडिटिंग। और फिर मिलते हैं आपसे सीए फाइनल में। एकदम जी जान लगा दो। ऑल द बेस्ट मित्रों, हैव अ ऑसम 1.5 डेज।